अस्तनम लेकूम दिस इस इंडिपेंडेंट डारेक्टर राफियर रिस्वान है मेकप मेकप करना सबको अच्छा लगता है सबका शौफ होता है चाहे वो डार्क मेकप हो या लाइट मेकप पर आज हम कुछ डिफरेंट डिस्कस करेंगे जैसे कि क्या आप मेकप फेस के साथ सो जाती है अगर हाँ तो ये विडियो आप के रिए ही है अगर फेस पे फाउंडेशन लगा हुआ है और आप सो जाएं तो आपकी स्किन पे वाइट हैट्स या ब्लैक हैट्स की प्रोडक्शन और हो सकती है ऊफेन प्ोर्स भी हो जाते हैं वासवक Bianche पे एक्नी प्रोडक्शन होने लग जाती है एकचली इसकिन ऑयल एंड फाउंडेशन मिक्स होने की वज़े से एक कॉलज इनकी प्रोडक्शन लोग हो जाती है इसकिन लोज हो जाती है you know सेविन टाइम स्किन जल्ली एजिक की तरफ जाती है मस्कारा मस्कारा अगर लगा रह जाए तो आई इरिटेशन, सेंसिटिविटी एंड लिटल बैक्टेरिया आपकी आई लाइशिस को डेमज कर देते हैं लेप्स्टिक वैक्स एंड लेट की वज़े से आपको फीस करना पड़ता है डेट लेयर ओन लेप्स और डिहाइडरिटेड लेप्स हम सब चाते हैं फ्लोलेस स्किन और हमें मिल रही है डे बाइडे एजिंग तो आज तही अपनी इसके रूटीन चेंज कीजिए और Optimal Hydra का माइसेलर क्लेंजिंग वाटर अपनी तेरी रूटीन में यूज कीजिए जिसमें शामिल है स्वेडिश नाचुरल इंड्रीडेंट्स एंड हाइडर राइस टेकनोलोजी तो लॉक इन मॉइस्चर और अल्कोहल फ्री तो आपकी स्किन ड्राइनस पे नहीं जाएगी माइसेलर वाटर को एक पॉर्टन पैट पर अच्छे से ले लें एंड मेकप फेस पे अच्छे से स्किन को साफ करें यह तर्ट एंड मेकप को इस स्किन से इजी ली निकाल देता है और ऐसे निकालता है जैसे वेक्यूम क्लेनर कार्पेट से डस निकाल देता है उमीदेए वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी और आपके बहुत काम आएगी साइनिंग आफ